Hey guys, this is Monika Singh and welcome back to our channel. हम साइंस का lesson plan कर रहे हैं। कल हमने पहला lesson plan किया था, आज हमारा सेकंड है। ओके, और ये जो लेसन प्लान्स हैं B.Ed.1styear के लिए हैं और CCSU university pattern पर बेस्ड हैं। ठीक है, सेशन है आपका 2020 टू 2022, मतलब रिसेंट का आपका ये हो जाएगा सेशन। सबसे पहले आगे आपके आ जाते हैं ये lesson plan, date, class, section, subject, school और सब सब सब्जेक्ट, ये आप एंटर करेंगे। यहाँ ये इंग्लिश में लिखा हुआ है, आप देख पा रहे हैं। ठीक है, ये इंग्लिश में लिखा हुआ है, लेकिन ये आपके अगर होगा, हो सकता है कि कॉलेज से फ़ाइल मिली हो तो हिंदी में हो, तो आप हिंदी में कीजिएगा। और अगर आपको नहीं मिला है, जैसे कई बार ऐसा होता है कि फ़ाइल प्रोवाइड नहीं कराई जा रही है, जैसे कि प्राइवेट कॉलेजेस में हो जाया करता है, और आप खुद ही सारा का सारा जो lesson plan है वो जो फाइल्स वाले पेज आते हैं या शीट है उस पर तैयार कर रहे हैं। ठीक है, तो उसमें आप ये जो हेडिंग एंटर करेंगे ये हिंदी में एंटर करेंगे, आप हिंदी का lesson plan बना रहे हैं तो। ठीक है, आगे देख लेते हैं। तो आपको पता है कि टॉपिक मैंने बोला कि सेम ही है, और एक फ़ायदा रहता है क्या कि आप एक टॉपिक में से अगर दो पार्ट कर लेते हैं, अगर इतना बड़ा टॉपिक है आपका किसी भी क्लास का, मोस्टली हम लेते हैं six seven sorry seventh eighth ninth ten ninth, इतनी क्लासेस ले लेते हैं अपने lesson plan बनाने के लिए। ठीक है, तो उसमें अगर दो टॉपिक, एक टॉपिक का दो ही lesson plan अगर आप बनाते हैं तो आपको भी सहूलियत रहती है बनाने के लिए, क्योंकि आगे आप जब नया lesson plan सेकंड वाला शुरू करेंगे तो फर्स्ट के जैसे प्रीवियस नॉलेज से आप कनेक्ट कर पाएंगे और वो आसानी से आपका स्टार्ट हो जाएगा बनाना। ठीक है, तो उसमें थोड़ा सा फ़ायदा रहता है बनाने में। तो अगर आप ऐसा करना चाहें तो कर सकते हैं कि एक ही टॉपिक से दो lesson plan आप बना सकते हैं। आगे कोई भी क्वेरी रहती है आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइए, फीडबैक ज़रूर दी, दिया कीजिए जब भी आप वीडियो देखते हैं कि आपको कैसा लग रहा है और हेल्पफुल है या नहीं है, कोई चेंजेस करने हैं, कोई कमी रह गई है तो वो भी ज़रूर बताइए। ठीक है, Telegram पर आपको PDF प्रोवाइड करा ही दिया जाता है, तो आप वहाँ से जाकर आप, आपका PDF डाउनलोड कर सकते हैं। ओके, तो शुरू करते हैं। सबसे पहले आपका टॉपिक ऊष्मा वही रहेगा। फिर सामान्य उद्देश्य मैंने आपको कल भी बताया था, सामान्य उद्देश्य वो हमारे सब्जेक्ट से रिलेटेड होते हैं, मतलब कि जो हमारे पूरे, जो हम पूरी साल जो सब्जेक्ट पढ़ा रहे होते हैं, जो हमें ऑब्जेक्टिव्स उनको ध्यान में रखकर बनाए जाते हैं ये। ठीक है, पूरे साल के अकॉर्डिंग, तो लॉन्ग टर्म के लिए होते हैं ये ऑब्जेक्टिव्स, जो कि आपके सभी टॉपिक्स के लिए, जो सारे के सारे आप एक ही सब्जेक्ट से जो lesson plan बना रहे हैं, ट्वेंटी लेसन प्लान्स बनाए जाते हैं, तो उसमें सेम ही रहेगा। जबकि जो स्पेसिफिक ऑब्जेक्टिव्स हैं, विशिष्ट उद्देश्य हैं, वो टॉपिक के अनुसार चेंज हो जाया करते हैं। ठीक है, जो आपका टॉपिक रहेगा उसके अकॉर्डिंग अंदर जो आप ऑब्जेक्टिव्स लिखेंगे, जो भी टॉपिक के सब टॉपिक्स होंगे उनके अकॉर्डिंग, वही आपके स्पेसिफिक ऑब्जेक्टिव्स उसके बेसिस पर तैयार किए जाते हैं। आगे आपका टीचिंग एड्स आ जाता है, और टीचिंग एड्स में आप वो एड्स यूज़ करते हैं जो कि आप खुद बनाए हुए होते हैं, मतलब कि ऐसे एड्स जो ज़्यादातर आपने घर पे तैयार किए हो या कम खर्चे बन गया हो। आपको ऐसे टीचिंग एड्स नहीं लेने हैं जो कि आप जैसे घर से ले आए, सॉरी मार्केट से ले आए, तो क्या है कि उसमें आपको महंगा भी पड़ेगा, पैसे खर्च होंगे। तो आपको ऐसा नहीं करना है। जैसे कि आपका प्रैक्टिकल भी होता है टीचिंग का, ठीक है, तो उसमें भी क्या करना है आपको, और जिससे कि जो एग्जामिनर है वो आपको और ज़्यादा प्रभावित होगा किस बात से, आप आप घर पे या फिर अपने आसपास की चीज़ों से ही टीचिंग एड बना लेते हैं तो वो ज़्यादा अच्छे रहते हैं, ठीक है, उसमें आपका खर्चा भी नहीं होता है इतना। तो ये टीचिंग एड्स आ जाते हैं। आगे आपका प्रीवियस नॉलेज आ जाती है टॉपिक से रिलेटेड जो बच्चों को होती है। आगे शुरू करते हैं तो सबसे पहले आता है आपका प्रस्तावना प्रश्न, जो कि पूर्व ज्ञान पर आधारित होता है। जो बच्चों को प्रीवियस नॉलेज है उससे रिलेटेड आप प्रश्न करेंगे बच्चे से, बच्चा उसका आंसर देगा। और यहाँ फिर आगे कॉलम आ जाता है आपका विधि, प्रवृत्ति या सहायक सामग्री। जो भी आप टीचिंग एड यूज़ कर रहे हैं उसकी पिक्चर ऐड कर सकते हैं और आप जो मेथड लगा रहे हैं वो यूज़ करेंगे। जैसे सबसे पहले आपका प्रश्नोत्तर विधि है, ठीक है। अगर आप कोई डेमोन्स्ट्रेशन देकर प्रश्न कर रहे हैं तो वहाँ प्रदर्शन विधि आप लिख दिया करते हैं, ठीक। उसके बाद आपको उद्देश्य कथन देंगे, मतलब आप बताएंगे कि आप कौन टॉपिक में क्या पढ़ाने वाले हैं, ठीक है। बच्चे की एक्टिविटी लिखेंगे, छात्र ध्यानपूर्वक सुनते हैं। उसके बाद आपका टॉपिक स्टार्ट हो जाएगा। सबसे पहला टॉपिक है हमारा ताप एवं तापमापी। ऑब्जेक्टिव हो जाता है इसका, छात्र ताप को परिभाषित कर सकेंगे। फिर आप इससे रिलेटेड विकासात्मक प्रश्न करेंगे। विकासात्मक प्रश्न वो होते हैं जो बच्चे के जो टॉपिक है उससे उसका विकास करते हैं। मतलब हमें ऐसे प्रश्न करने हैं जो बच्चे को उस टॉपिक के ऊपर ले आएँ जो हम पढ़ाना चाह रहे हैं। जैसे कि ताप, तापमापी को हम पढ़ाना चाह रहे हैं तो हम बच्चे से प्रश्न करेंगे सर्दियों में आग के सामने बैठने पर कैसा महसूस होता है, तो बताएंगे गर्म होता है। मौसम में मौसम के गर्म एवं ठंडे होने पर हमें क्या किस हम किससे लगाते हैं कि मौसम ठंडा या गर्म है, तो मौसम के तापमान से लगाते हैं, ठीक है। तो हम बच्चों को बताएंगे कि जो इसकी माप है, जैसे तापमान आप तापमान से पता करते हैं कि मौसम कैसा है और इसकी माप के लिए हम तापमापी का इस्तेमाल करते हैं। तो इस तरीके से हम बच्चे को टॉपिक के ऊपर लेकर आते हैं, वो विकासात्मक प्रश्न होता है, ठीक है। जब आप उस टॉपिक को फिर अपने अपनी लैंग्वेज में एक्सप्लेन करेंगे, वहाँ आ जाएगा छात्र अध्यापक का कथन। अगर आप बॉय हैं तो आप छात्र अध्यापक लिखेंगे, ठीक है। उसके बाद आपका एक्टिविटी आ जाएगी कि छात्र ध्यानपूर्वक सुनते हैं, विधि बता देंगे कि आपने व्याख्यान विधि से ये किया है, ठीक। लास्ट वाले कॉलम में आपका आ जाता है मूल्यांकन प्रश्न, जो कि टॉपिक से रिलेटेड होता है, ये देखने के लिए कि बच्चे को समझ में आया या नहीं। इसके बाद नेक्स्ट टॉपिक है आपका डॉक्टरी थर्मामीटर एवं प्रयोगशाला तापमापी। उसका ऑब्जेक्टिव लिखेंगे आप, छात्र तापमापी के प्रकारों की व्याख्या कर सकेंगे। अब फिर से टॉपिक पर लाने के लिए बच्चों से हम प्रश्न करेंगे, बच्चे आंसर देंगे। हमने यहाँ पिक्चर सेट कर दी हैं तापमापी की, ठीक है। आप चार्ट पर या फिर जो रोला बोर्ड होता है वाइट वाला, उस पर तापमापी की पिक्चर्स बनाकर आप शो कर सकते हैं, ठीक है। इसके आप छात्र इसके बाद छात्र अध्यापिका कथन हो जाएगा, आप एक्सप्लेन करेंगे इस टॉपिक को। फिर आप लिखेंगे छात्र ध्यानपूर्वक सुनते हैं, आपने ब्लैक वो दिखा दिया चार्ट जिस पर आप ब्लैक बोर्ड का वर्क दिखाते हैं, ठीक है। उसके बाद मूल्यांकन प्रश्न करेंगे।
इसके बाद आ जाता है ऊष्मा के सुचालक तथा कुचालक, नेक्स्ट टॉपिक। इसमें आप फिर से विकासात्मक प्रश्न करते हैं बच्चों को टॉपिक पर लाने के लिए। आप विधि बता देंगे कि क्या विधि आपने प्रयोग की है। हमने ये प्रैक्टिकल के द्वारा बच्चों को समझाया था, इसलिए हमने लिखा है विधि में प्रश्नोत्तर, क्योंकि प्रश्न भी कर रहे हैं, और प्रदर्शन क्योंकि हम बच्चों को दिखा रहे हैं प्रैक्टिकल करते हुए, ठीक। इसके बाद छात्र अध्यापिका का कथन हो जाएगा, सेम वही प्रोसेस। इसके बाद आपका ऊष्मा का प्रभाव आ जाता है। ऊष्मा का प्रभाव क्या होता होता है, तो विकासात्मक प्रश्न उसी से रिलेटेड हो जाएंगे। फिर छात्राध्यापिका आपका कथन हो जाएगा, बच्चे एक्टिविटी मतलब उसमें इन्वॉल्व होंगे। इसके बाद आप बता देंगे कि आपने प्रश्नोत्तर विधि से समझाया, और लास्ट में आपका मूल्यांकन, लास्ट वाले कॉलम में मूल्यांकन प्रश्न हो जाएगा कि बच्चे को समझ आया या नहीं, उसके लिए आपका प्रश्न, ठीक है। इसके बाद आपका ऊष्मा की आवश्यकता आ जाती है। ऊष्मा की आवश्यकता क्यों होती है, तो विकासात्मक प्रश्न हो जाएगा उसके लिए। फिर छात्राध्यापिका कथन, वही सेम प्रोसेस जो अभी तक हम करते आ रहे हैं, ठीक। इसके बाद लास्ट में आपका कक्षा कार्य और निरीक्षण निरीक्षण कार्य हो जाता है, और आपका लास्ट में हो जाता है गृह कार्य, ठीक। तो ये पूरा एक टॉपिक आपका lesson plan तैयार है, और इसके बाद आपका जो नेक्स्ट lesson plan है वो हम कल करेंगे। आपको पता ही है कि आपको क्या करना है, Telegram पर जाकर आपको PDF डाउनलोड कर लेना है। कोई भी अगर क्वेरी है वो आपको कमेंट बॉक्स में बता ही देनी है। ओके, thanks for watching.